दोस्तों, यह जो maqbra है यह इब्राहिम सूर का maqbra है। इस मकबरे का निर्माण शेरशाह सूरी ने वर्ष 1540 से वर्ष 1545 के बीच करवाया था। शेरशाह सूरी अपने दादाजी से बड़ा प्यार करते थे। पानीपत का प्रथम युद्ध के दौरान वह इब्राहिम लोदी के साथ युद्ध में शामिल हुए और लड़ते हुए मारे गए। इस मकबरे को ऊंचे और बेहद बड़े चबूतरों के बीचों बीच बनाया गया। साथ ही इस मकबरे को पूर्व दिशा में बनाया गया, जबकि मुस्लिम समुदाय में पश्चिम दिशा का काफी महत्व है। इस मकबरे को बनाने में बलवे पत्थर का यूज किया और इसके साथ-साथ चूने पत्थर का भी यूज किया। इब्राहिम सूरी थम को चलिए विस्तार से देखते हैं कैसे कैसे बनाया गया। तो दोस्तों, मैं निकल चुका इसे देखने के लिए। जैसे ही मैं घुसा तो इनका टूटा हुआ गेट से मुझे दर्शन हुए इस मकबरे का, लेकिन ये बाहर से इतना आउटस्टैंडिंग था जैसे ताजमहल को ही देख लिया। जैसे ही मैं इसके अंदर घुसता हूँ तो इसकी दीवारें दिखती हैं मुझे। इसकी दीवारें आप लोग देखिए कितनी आउटस्टैंडिंग दीवारें बनाई गई हैं, मतलब पत्थर को काट काट के दीवारें बनाई गई हैं। और ये स्टेयर्स तो बाद में बनाई गई हैं। और इसके बाद मैं स्टेयर्स पे चढ़ना स्टार्ट किया। उससे पहले आपको मैं इसका ये पोस्टर दिखाता हूँ मकबरे का। ये जब मैं स्टेयर्स के ऊपर चढ़ रहा था तो गेट अभी टूटे हुए थे, मतलब खुले हुए थे, टूट भी रखे थे। और बाहर से इस तरह का व्यू था जैसे कि ताजमहल इसकी कॉपी करके बनाया गया हो। जैसे ही मैं इसके साइड से घूमा तो चारों तरफ से ये maqbra ऐसा दिख रहा था। एक्चुअल में जब मैं इसको रियल मेरी आंखों से देख रहा था तो बहुत ही अमेजिंग था। पीछे से आगे से बहुत आउटस्टैंडिंग से है। चबूतरे के ऊपर बनाया गया है, बहुत बड़ा चबूतरा है। और मैं जैसे ही इसके अंदर एंटर किया तो ये भाई है बेचारा, पहले तो एक्सरसाइज की, फिर मैं इसको बोला हाई तो कर दो, हाई की इसने इन्होंने। उसके बाद में जैसे ही मैं अंदर घुसा तो मेरी आंखें एकदम खुली की खुली रह गई, क्योंकि कब्र बनाई गई थी यहाँ पे बहुत 3 से 4 या 5, 2 4 6 कब्र थी। ये जो बड़ी वाली है यह है इब्राहिम शाह सूरी की कब्र है, मतलब इसकी याद में यह maqbra बनाया गया था। जो शेरशाह सूरी है, जो इसके दादाजी हैं इब्राहिम शाह सूरी, उनकी याद में यह बनाया गया था। वो दादा से अपना बहुत प्यार करते थे। ये जो छोटी-छोटी कब्रें हैं ये मुझे पता नहीं है किन की हैं, उनके कुछ फैमिली मेम्बर्स की होगी। और ऊपर से इसका कटिंग ऐसा था, मैंने अपने फ़ोन को ऐसे ही घुमाया, मुझे चक्कर आने लगे जब मैं ऐसे कर रहा था। तो जब अंदर से मैं ये सारी चीज़ें देखी तो मुझे बहुत अच्छा लगा। और अब मैं स्टेयर्स ढूंढ रहा हूँ कि स्टेयर्स यार कहाँ गई, कहाँ गई। मेरा दोस्त था, उससे भी मैं पूछ रहा था कि भाई स्टेयर्स कहाँ हैं। फिर इस भाई से पूछा कि स्टेयर्स कहाँ हैं, इन्होंने मुझे बताया कि स्टेयर उस साइड है। तो स्टेयर्स आप लोगों को मैं दिखाता हूँ। स्टेयर्स है ना, बिल्कुल अंधेरा था जब मैं स्टेयर्स के अंदर चढ़ रहा था।
देखिए ये स्टेयर्स हैं, एकदम खड़ी स्टेयर्स हैं और इस स्टेयर्स के अंदर मतलब पैड़ियों के अंदर कुछ मुझे चौंका देने वाला भी मिला। वो चौंका देने वाला आप लोगों को मैं दिखाता हूँ। ये जो बॉक्स से दिख रही हैं ये वाले, ये पहले के ज़माने में एयर थोड़ा सा रोशनी आ जाए, अंधेरा होता था तो रोशनी के लिए ये सारी ये जो खिड़कियाँ से हैं ये छोड़े गए थे ऐसे सुराख से, ताकि रोशनी आ सके। ये वाले, ये वाले। और ऊपर जब मैं चढ़ा तो भाई क्या दृश्य था वो आप लोगों को एक्सप्लेन नहीं कर सकता, वो तो आप लोग खुद ही देखिएगा। जब मैं ऊपर गया तो मुझे स्टेयर्स तो चढ़ लिया, उसके ऊपर जब मैं narnaul शहर का जो दृश्य देखा तो रियल में बहुत अमेजिंग था। उसके बाद में ये जो गुमटियाँ बनाई गई हैं, देखो ये सारी चीज़ें, narnaul शहर कितना अमेजिंग। मैं आगे चलने चल पड़ा और दोस्त था जो पीछे एंजॉय कर रहा है। और जब मैं आगे चला तो ये ऐसा गुमटियाँ बनाई गई थी चारों तरफ, और ये कमल का जैसा फूल सा जो पिलर सा है, भाई इनकी कटिंग है ना वो इतनी अमेजिंग थी यार। खुद देखो आप पत्थर को कैसे काट कर कितनी अच्छी कटिंग करके इनको लगाया गया है। पहले के जो कारीगर थे वो कितने अमेजिंग थे यार, कितना उनका हाथ साफ था। देखो गुमटियाँ एकदम अभी भी हैं। मैं आप लोगों को सजेशन सजेस्ट ज़रूर करूँगा कि आप लोग इस मकबरे को ज़रूर देखने आइए। देखो कटिंग कैसे है पत्थरों की, भाई इसको जब मैं मेरी आंखों से देख रहा था तो बहुत अमेजिंग था। ये चूने पत्थर से भी बनाए गए हैं और जो ये लाल सा पत्थर दिख रहा है ना, ये लाल बलुआ पत्थर है। और narnaul शहर का दृश्य देखिए आप लोग। उसके बाद में एक गुमटियाँ हैं, इसके बाद ये, ये जो गुमटी है, इस गुमटी के नीचे भी क्या है, स्टेयर्स है, मतलब उस साइड भी स्टेयर्स हैं, इस साइड भी स्टेयर्स हैं। इस मकबरे के अंदर दो स्टेयर्स हैं, तो इस मकबरे के अंदर दो स्टेयर्स हैं देखिए। और जब मैं घूम रहा था तो ये सारी चीज़ें ऐसे ही फ़ोन को कर लिया, मतलब अच्छा लगा था उस, मुझे भी मज़ा आ रहा था। और ये जब मैं इनकी जो कलाकृति देखा ना, जो बनाने का तरीका, ये बहुत अमेजिंग था यार। और जब मैं वापस गया narnaul शहर को फिर से दिखाया आप लोगों को, ऊपर की साइड एक और बना हुआ था ये सारा सारा narnaul शहर देखिए आप लोग फिर से, ये कितना अच्छा लग रहा है। या मैं इन, इन पत्थरों को देख के थोड़ा सा शौक हो गया था कि इतना अच्छा कैसे बनाया है। और इसके बगल में है ना वो इनकी कब्र एक और है, मतलब जो अभी भी narnaul के अंदर होते हैं, यहाँ पे आते हैं, माथा टेकते हैं, अच्छा माना जाता है। इतना मुझे पता नहीं है इसके बारे में, लेकिन क्या है यहाँ पे भी कब्र है जो दिख रही है ना, वो वाली कब्र है। और उसके बगल में भी आगे ही साइड कब्र है। और इससे पीछे है ना एक मंदिर है, मंदिर तो नहीं बोलूँगा मैं, जो मुसलमान भाई लोग हैं यहाँ पे आते हैं माथा टेक।